नेगेटिव्स होते ने वही मन में रहते हैं जब भी उस व्यक्दी को देखते हैं तब इफ यह सीन समबडी रेड वी वांट तो सीम रेड आलवेज इन लाइफ कभी आदमी सुदर सकता है वो स्विकारने की तयारी नहीं है अट्ली विड हमारे यह रहता है ये तो वही है तो आप तो हजारों लोगों को मिलते हो सबके प्रती प्रेम रखते हो सबके नेगेटिव्स भी आपको पता है क्योंकि आपके पास निश्का पट हुए है तो भी आप प्रेम से उनको मिलते हो प्रेम से बातचित कर सकते हो कैसे तब प्रमुग स्वामी ने बहुत अच्छी बात बताई यह सुन्ने लायक है which is very important for relationships with your near and dear ones family members, spouse children, relatives friends, सबकी relations के पारे में प्रमुग स्वामी ने कहा जिस व्यक्ति से आपने सबंद जुड़ा और आपने तेर किया कि यह व्यक्ति मेरे जीवन में पूरे जीवन तक रहनी चाहिए spouse हो, children हो, relatives हो friends हो, neighbors हो, कोई भी friends कोई भी आपने एक बार नकी किया कि यह व्यक्ति मेरे जीवन में रहने चाहिए, मैंने select किये है यह व्यक्ति को मेरे जीवन में फिर उस व्यक्ति के positive जी देखना, negative मत देखना फिर प्रमुक स्वामी बोले के उनमे 99 अवगुन होंगे लेकिन एक तो गुन होगा न द्रस्टी उस पे रखना तो सबंद रहेंगे, विश्वास रहेगा ये किसके लिए जिस व्यक्तियों ने आपने चुना है आपके जीवन में आप लाए हो और पूरे आपके जीवन तक वे सब व्यक्ति आपके जीवन में रहे ऐसी आपकी इच्छा है that set of people for that set of people आप यही सोचना, उनके गुन सोचना उनको गुन मत सोचना, कितनी अच्छी बात है that is very important आप अपने जीवन में 10, 15, 20 वेक्ति तियार कर लो mobile में तो 400, 500, 800 नमबर होंगे, लेकिन this 15 people should be in my life to make my life happy यह seminar के बाद यह talk के बाद घर जाके पहला काम यह करना, select those 15, 20 or 25 people in your life यह व्यक्ति तो मेरे जीवन में रहने ही चाहिए, कोई भी साब से, I am ready to put anything to keep that relationship और फिर वो 25 वेक्ति का अउगुन कभी मत सोचना उसके गुन ही सोचना then you will enjoy your relationships upon this earth वरना वो ऐसा है, वो ऐसा है, वो ऐसा है तो पुरी जिनकी गेम चलती है and for the rest of the people के attitude रखना है प्रमुक स्वाई मारत को वो अपनी जीवन में से अच्छी बात एक अच्छा wisdom सिखाते थे किसी ने आपको कहा कि आप गदे हो तो कैसा लगेगा आपको विपिनराम जी आप गदे हैं मैंने बोल दिया, चलो जाहिर में, सब के बीच कैसा लगेगा आपको, इंसल लग जाता है न वो तो हमारे अच्छे मित्रे उसके फायर कर सकता हूँ, मैं चिंदा नहीं सतिष जी आपको किसी ने गाली दे दी तो हब को लगता है, मुझे दे दी तो मुझे भी लगता है प्रमुख स्वामी ने एक अच्छी बात सिखाई है मैंने बोले उनके जीवन में गोरप्मान भी हुए उनके उसक्त उन्होंने किस विचार से वो स्थिरता रखी, किस अटिट्यूड रखा कौन से अटिट्यूड रखा तो वे कहा करते थे अपने जीवन में से ये विजडम सिखाते थे कि किसी ने आपको कहा कि आप गदे हो तो प्रमुक्स्वामी कहते थे कि आँख बंद कर लेना और सोच लेना कि मेरी सफेद चमड़ी है नहीं मेरे लंबे-लंबे कान है मेरे पीछे एक पूछ है नहीं, बस तुम्हें गदा नहीं हो इतना ही सोचना है कोई आपको गदा कहे तो इतना ही सोचना है ज्यादा सोचना ही नहीं है दूसरा वीचार वे देते थे किसी ने आपको गदा कहा कि गदे जैसे हो अब सतिशी आपके सामने उंगली निर्देश करके मैं बोलू कि अरविंद जी ज़रा इधर आईए तो आप क्या कहेंगे मैं आपके सामने अरविंद जी ज़रा इधर आईए तो इतना तो आप बोलेंगे अरविंद जी जाए तो आप बोलेंगे स्वामी जी कदाच शायद कोई शकल कोई अरवीन की होगी जो आपको आप पैचानते होंगे उनकी शकल मेरे साथ है तो I am basically आप ये बोलेंगे कि I am not Arvind, I am Satish, इतना तो आप कहेंगे ने तो कोई आपको गदा बोले तो इतना ही बोलना है कि Sorry I am a human being, I am not a donkey, please कितनी शांती रहती है, कितनी स्थीरता रहती है प्रमुक्स्वामी ये कहते थे, ये दो बात बताते बताने के बाद कि आपको किसी ने गधा कहा, तब आप गधा नहीं बनते आपने अपने sleeves रोल करना चालू कर दिया, मुझे गधा कहा, अब आप बने अब तक नहीं थे, अब आप बने, क्योंकि आपने स्विकार कर लिया न, और रियक्शन चालू कर दिया, the moment you start giving reactions and responses to negatives, you have accepted that negatives in life, keep the attitude of not accepting,